नमस्कार friend, welcome to Shiva study. Friends, आज का मेरा टॉपिक है जीन पियाजे। जीन पियाजे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अगर आप टेट, ctet और super tet देने जा रहे हैं तो एक या दो नंबर तो इससे ज़रूर बनता है। तो आप लोग अगर वीडियो पे आए हैं तो लास्ट तक देखिएगा और समझिएगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जीन पियाजे स्विट्जरलैंड के एक मनोवैज्ञानिक थे। कहाँ के थे? स्विट्जरलैंड के। इन्होंने अल्फ्रेड बिने के साथ बुद्धि परीक्षण पर कार्य किया। नेक्स्ट है, संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की अवधारणा जीन पियाजे ने दिया है। इनका जो सिद्धांत है संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है। इन्होंने कुछ महत्वपूर्ण संप्रत्यय दिया जो निम्न है। चलिए इनके संप्रत्यय देखते हैं। इनका पहला संप्रत्यय है अनुकूलन। बालकों में वातावरण से सामंजस्य करने की जन्मजात प्रवृत्ति होती है जिसे अनुकूलन कहा जाता है। पियाजे ने अनुकूलन को दो उपक्रियाओं में विभाजित किया है। पहला है आत्मसातकरण, दूसरा है समायोजन। आत्मसातकरण, आत्मसातकरण क्या है? यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें बालक समस्या समाधान के लिए पहले से सीखी गई मानसिक प्रक्रियाओं का सहारा लेता है। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें बालक जो है समस्या के समाधान के लिए पहले से सीखी हुई अपने ज्ञान का सहारा लेता है। नेक्स्ट संप्रत्यय है समायोजन। इस प्रक्रिया में बालक अपनी योजना, संप्रत्यय, व्यवहार आदि में परिवर्तन लाकर नए वातावरण के साथ अनुकूलन करता है। और नेक्स्ट है साम्य धारण, जिसमें बच्चा आत्मसातकरण तथा समायोजन की प्रक्रियाओं के मध्य संतुलन स्थापित करता है। नेक्स्ट संप्रत्यय दिया है इन्होंने संरक्षण का। बालक द्वारा वातावरण में परिवर्तन एवं स्थिरता दोनों को समझने की क्षमता तथा किसी वस्तु के तत्व व रंग रूप में परिवर्तन से अलग करने की जो क्षमता होती है वो संरक्षण है। नेक्स्ट टॉपिक है मानसिक संक्रिया। जब कोई बालक किसी समस्या के समाधान पर चिंतन करता है तो वह मानसिक संक्रिया के अवस्था में होती है। पियाजे ने मानसिक संक्रिया को चिंतन का एक प्रमुख साधन माना है। नेक्स्ट टॉपिक है स्कीमा। बच्चे को बड़ों का कार्य व्यवहार सीखना जो है स्कीमा कहलाता है।
नेक्स्ट टॉपिक है विकेंद्रण। किसी वस्तु के विषय में वस्तुनिष्ठ या वास्तविक तरीके से सोचने की जो क्षमता है वो विकेंद्रण विकेंद्रण कहलाता है। पियाजे द्वारा वर्णित विकासात्मक अवस्थाएँ, ये अवस्थाएँ हैं। पियाजे ने जीन पियाजे ने विकासात्मक अवस्था को चार भागों में विभाजित किया है। पहला है संवेदी प्रेरक अवस्था। संवेदी प्रेरक अवस्था जो है जन्म से दो वर्ष। इस अवस्था में शिशु अपनी आँखों, कानों, हाथों और अन्य संवेदी प्रेरक उपकरणों के माध्यम से सोचता है। इस अवस्था में जो बच्चा होता है वस्तु अस्थायित्व को प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट है पूर्व सक्रियात्मक अवस्था, दो से सात वर्ष। इस अवस्था को प्रारंभिक बाल्यावस्था के नाम से जानते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इस अवस्था में बालक वस्तुओं, शब्द, प्रतिमाओं आदि के विषय विषय में अपना मानसिक चिंतन जो है विकसित करता है। पूर्व सक्रियात्मक पूर्व सक्रियात्मक अवस्था में संकेत तथा चिन्ह को चिंतन का महत्वपूर्ण साधन माना माना है पियाजे ने, संकेत तथा चिन्ह को। और पूर्व सक्रियात्मक अवस्था में सजीवता का जो है लक्षण दिखाई देता है। नेक्स्ट टॉपिक है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, सात से ग्यारह वर्ष। तार्किक चिंतन, इसमें जो बच्चा है तार्किक चिंतन करने लगता है। बालक वस्तुओं के गुण के आधार पर उन्हें विभिन्न वर्गों में विभाजित करने लगता है। इस अवस्था में जो है गणितीय विकास, मतलब गणितीय विकास हो जाता है बालक का। नेक्स्ट टॉपिक है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, 11 से 15 वर्ष के मध्य। इस अवस्था में आते आते जो बालक होता है अपनी समस्या का समाधान करने लगता है, अच्छा बुरा समझने लगता है और अमूर्त चिंतन करने लगता है। उनका, उसका जो चिंतन होता है एकदम से परिपक्व हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज का मेरा टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you friends.